Hello dear students, so I am here today with, uh, JEE Mains 2025 and JEE Advanced 2025 में जो अभी latest updates हुआ है उसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। So welcome to our Phoenix Edu YouTube channel. जिस किसी ने भी सब्सक्राइब नहीं किया हो, न्यू व्यूअर्स हो, आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए for all the latest updates. तो, uh, before beginning let me tell you the important और की डेट्स, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ कि जो फॉर्म फिलिंग है वो स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर 2024 से और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर 24 तक ये चलने वाला है। ठीक है, आपकी जो, अ, एग्ज़ाम डेट्स है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी 25 से थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन 25 तक आपकी एग्ज़ाम चलने वाली है। JEE Mains का फर्स्ट अटेम्प्ट जो है वो। रिजल्ट डिक्लेरेशन जो है वो ट्वेल्थ ऑफ फेब 25 को होने वाला है और वेबसाइट जो है बेटा उसकी है W W W dot J E main dot N T A dot A C dot in. अच्छा, अभी टोटल 25 क्वेश्चंस पर सब्जेक्ट का जो पहले कोविड से पहले वाला रूल था वो आपको पता ही है, अपडेट्स में आ चुका है, जिसमें 25 क्वेश्चंस पर सब्जेक्ट रहेंगे, 20 क्वेश्चंस एमसीक्यूज रहेंगे, 5 क्वेश्चंस न्यूमेरिकल वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे एनवीबी, जिसमें हम इंटीजर टाइप क्वेश्चंस कहते हैं वो, और सारे क्वेश्चंस कंपलसरी है। मतलब टोटल 25 मल्टीप्लाई बाय 3 75 क्वेश्चंस आपके रहेंगे, उसमें से 20 20 20 60 क्वेश्चंस आपके एमसीक्यूज रहेंगे एंड 5 5 5 15 क्वेश्चंस जो आपके एनवीबी रहेंगे। Every each and every questions are compulsory. अब आते हैं कुछ बेहतरीन अपडेट्स जो अभी अभी नई नई आई हुई है, उसकी सबसे पहली हम JEE Main की बात करेंगे। तो नंबर 1, एज लिमिट जो है वो रिमूव हो चुकी है। मतलब आपकी एज कुछ भी हो, आपकी ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ की एग्जाम है वो 23, 24 या ऑन गोइंग 25 में ख़त्म हो रही है, तो you are eligible for JEE Main 2025। वापस रिपीट कर रहा हूँ कि आपकी एज कुछ भी हो उससे मैटर नहीं करता। आपने आपकी ट्वेल्थ की पहली एग्जाम, फर्स्ट अटेम्प्ट ऑफ ट्वेल्थ, आपका 23 में दिया हुआ होना चाहिए, 24 में दिया हुआ होना चाहिए या तो 25 में दिया हुआ होना चाहिए। ठीक है, तो आप इसमें अपीयर कर सकते हो। ठीक है, however candidate still need to meet any age requirement set by specific institute they apply to. ये चीज़ है कि अगर एज क्राइटेरिया कोई इंस्टीट्यूट लागू कर रहा है, फॉर एग्जांपल आपने कोई गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है, मान लो आपको रबर टेक्नोलॉजी में एडमिशन लेना है, लेकिन उसका एज क्राइटेरिया जो है वो अलग है, वो बोल रहा है कि नहीं मेरे को इतने एज का बंदा ही चाहिए, तो वो फिर अलग चीज़ें हो जाएगी। JEE Mains के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ठीक है, तो पहली चीज़ एज लिमिट जो है वो रिमूव कर चुके हैं लोग। टाई ब्रेकिंग रूल्स में कुछ अपडेट किया हुआ है। तो पहले जो टाई ब्रेकिंग रूल था वो एज एंड एप्लीकेशन नंबर के बेस पर होता था, अब नहीं होगा। अब ये लोग क्या देखेंगे कि आपके जो मैथमेटिक्स में, फिजिक्स में और केमिस्ट्री में, जैसे मैथमेटिक्स में देखेंगे करेक्ट और इनकरेक्ट कितना है, अगर वो भी सेम आता है तो लोग फिजिक्स में देखेंगे करेक्ट इनकरेक्ट कितना है, अगर वो भी सेम आता है तो लास्ट में केमिस्ट्री में देखा जाएगा।
तो यहाँ पर इतनी प्रोबेबिलिटी तो कभी नहीं जाएगी, एक दो, दो सब्जेक्ट के अंदर पता चल जाता है, ठीक है। तो मैथ्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, ये तीन चीज़ों को क्रॉस चेक किया जाएगा, ठीक है, कि आपका करेक्ट इनकरेक्ट का रेशियो कितना है और उसको फिर प्रायोरिटी दी जाएगी इन टाई ब्रेकिंग। ये किस में होता है, जब दो बंदों के मार्क्स सेम होता है तो उसमें देखा जाएगा कि मैथ्स में किसके ज़्यादा है, उसको फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी, उसको आगे रखा जाएगा। फिर अगर मैथ्स में सेम आ रहा है दोनों का तो देखा जाएगा फिजिक्स में किसके ज़्यादा है, तो फिर उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। और अगर उसमें भी सेम आता है तो लास्ट में केमिस्ट्री का देखा जाता है, कहीं ना कहीं तो वेरिएशन आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। अगर वहाँ भी कुछ आता है तो उसके लिए क्या रूल्स है, अगर केमिस्ट्री में भी सेम आता है तो क्या रूल्स है, वो अभी तक डिस्क्लोज नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हमें बताई हुई है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, अ, JEE Advanced में। JEE Advanced में इन लोगों ने अटेम्प्ट इंक्रीज कर दिया। पहले जो अटेम्प्ट था वो दो अटेम्प्ट आप दे सकते थे, टू। अभी that has been increase to three consecutive attempts आप दे सकते हो। मतलब कि आप अगर, अ, फॉर एग्जांपल 23 में पास आउट हो, 24 में पास आउट हो या 25, तो आप थ्री कंसेक्यूटिव अटेम्प्ट्स दे सकते हो। मतलब 23 का बंदा भी अभी 25 में JEE Advanced दे सकता है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रहे, the change is intended to provide more flexibility for aspirants के लिए वो दिया हुआ है, ठीक है। जैसे तीन अटेम्प्ट मेंस में थे लेकिन एडवांस में नहीं थे, तो अभी एडवांस में भी तीन अटेम्प्ट कर दिए इन्होंने। नेक्स्ट है एलिजिबिलिटी एंड सीट एलोकेशन। इन्होंने जो है उसमें क्या किया इन लोगों ने कि 2.5 लाख टॉप कैंडिडेट्स जो रहेंगे, जैसे JEE Mains की एग्जाम कितने भी लाख बच्चे देते हैं उसमें से 2.5 लाख बच्चे जो होंगे, टॉप 2.5 लाख बच्चे, वो एडवांस के लिए एलिजिबल होंगे। वापस रिपीट कर रहा हूँ, जितने भी JEE Mains का रिजल्ट आता है उसमें टॉप 2.5 लाख स्टूडेंट्स जो होंगे वो एप्लीकेबल होंगे किसके लिए, एडवांस के लिए, ठीक है। अब इसके अंदर एक और चीज़ है कि आपका जो अगर फर्स्ट अटेम्प्ट जो है क्लास 12 का 22 से बिफोर है, मतलब 22 से पहले के बंदे वो नहीं दे पाएंगे, वो इनएलिजिबल है, अनलेस उनकी जो एग्जाम रिजल्ट है वो आफ्टर सितंबर रिलीज हुआ तो चलेगा। अगर एग्जाम रिजल्ट आफ्टर सितंबर रिलीज हुआ है तो वो कंसिडर हो पाएगा। याद रखना, यहाँ पे क्लॉज रखा हुआ है, ठीक है, इसका ध्यान रहे, ठीक है। अभी इन्होंने क्या किया है, जो सीट एलोकेशन है वो कोटा के हिसाब से बांटा हुआ है, कितना कितना कोटा किसको मिलेगा। तो जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का 10% कोटा रखा है, 27% होगा ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर, 15% जो है that is for SC, 7.5% for ST and the remaining 40.5% is for open, open category के लिए ओपन फॉर ऑल रहेगा। हाँ, 5% जो है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए जो फिजिकली डिसेबल्ड है, तो उनके लिए पर्सन विद डिसेबिलिटीज जो है उसके लिए इतना कोटा अवेलेबल रहेगा। बाय the way, ये जनरल ईडब्ल्यूएस और ये ओपन, तो इन लोग को जनरल में ही गिना जाता है दोनों को। तो वैसे देखा जाए तो 40.5 प्लस 10, 50.5% समथिंग का ओवरऑल ओपन कोटा दिया है इन्होंने।
ठीक है, तो ये भी एक वेरिएशन यहाँ पे दिखा है। दूसरा एक अच्छी सी चीज़ यहाँ पे नंबर 3 पे देखने को मिल रही है, वो है कि अगर आपने आई आई टीज़ में एडमिशन लिया है तो आप, आपने अगर एडमिशन ले लिया है लास्ट ईयर, लेकिन आप चाहते हो अब माइंड बद, आपने कैसे भी एडमिशन ले लिया था, आपने सीट ब्लॉक कर दी थी, लेकिन आप गए ही नहीं, आप आईआईटी गए ही नहीं, और आप चाहते हैं कि मैं इस साल वापस आईआईटी दूँ ताकि मैं अपना कुछ रैंक इंप्रूव करके और अच्छी आईआईटीज़ लूँ, तो आपके लिए बैड न्यूज़ है, आप इस JEE Advanced में नहीं बैठ पाओगे। क्यों? क्योंकि आप एक सीट खा गए। अगर आपने वो फाइनल एलोकेशन से पहले कैंसिल करी होती तो इश्यू नहीं था, लेकिन आपने एलोकेट भी कर दिया, आपने सीट भी ले ली, लेकिन आप गए ही नहीं, आपने सब रिपोर्टिंग विपोर्टिंग करके सब सीट परफेक्ट करा लिया, लेकिन फिर आपका माइंड चेंज हुआ कि नहीं यार कॉलेज का फर्स्ट मंथ चल रहा है, अभी मुझे थोड़ा और दूसरी कॉलेज में जाना है, और आपने ड्रॉप ले लिया और आप सोचो मैं नेक्स्ट ईयर एडवांस दूंगा, लेकिन आप एलिजिबल नहीं होंगे, आप आईआईटी JEE नहीं दे सकते। याद रखना, एडवांस आपको नहीं बैठने देगा उस केस के अंदर, राइट। तो उस केस में याद रहे, अगर आपने खुद कैंसिल करी हुई है या तो the candidates were allocated a seat in IIT through JoSAA but did not report online, आपने रिपोर्ट नहीं किया, withdrew before the last round of the seat allotment, seat allotment के लास्ट राउंड के पहले आपने विड्रॉ कर लिया, और had their seat cancelled for whatever reason before the last round of seat allocation are eligible to appear for JEE Advanced 2025. कौन नहीं एलिजिबल है? तो irrespective of whether or not the candidate continued in the program or accepted an IIT seat by reporting online or report center in the past, the candidate whose admission to IIT was cancelled after joining any IIT are also not eligible for appearing for JEE Advanced 2025. मतलब आपने ज्वाइन कर लिया फिर एडमिशन कैंसिल हुआ, कोई भी रीज़न, कोई भी रीज़न हो, ज्वाइन करने के बाद एडमिशन कैंसिल हुआ तो आप इस साल नहीं दे सकते। तो यहाँ भी ये एक रूल ऐड किया हुआ है, right. So these are all the rules, uh, which had been updated by, uh, the NTA, और we can say, uh, JEE Advanced examination, mains examinations. All the best to all the students those who are appearing for JEE Mains and Advanced in 2025. Stay tuned.